दोस्तो 30,000 रूपे का प्राइस सेग्मेंट इतना ज़्यादा कॉंपेटिटिव हो चुका है कि हर रोज एक नएक स्मार्टफोन इस वाले प्राइस सेंज में लोच होता है हर एक ब्रेंड का आपको इस प्राइस सेंज में स्मार्टफोन मिल जाएगा चाहिए फिर रेल्मी हो, रेड्मी हो, ओपो हो, पोको हो, सैमसंग हो, वन प्लस हो, नतिंग हो, मोटो हो हर एक brand का आपको इस वाले price point पे smartphone मिल जाएगा और offline में जड़तर Oppo और Vivo के smartphone चलते हैं और उसी रेंड में Oppo ने एक और नय smartphone launch कर दिया है Oppo F27 Pro Plus तो आज की वीडियो में मिसी के बारे में बात करने वाले कि क्या ये वाला smartphone 30,000 रुपे का budget में आपको खरीदना चाहिए या फिर ने खरीदना चाहिए क्या क्या चीज़े कैसी मिलने वाली है वैसे अगर आप इस चैनल पर पहली वार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि इस टाइब का amazing content आपको इस चैनल पर मिलत रहेगा आज 13 जून को ये वाला smartphone लोग चुचुचुगा है प्राइस रखी है 17,999 रूपे स्पेसिविकेशन की बात करतो यहाँ पे आपको मिल जाती है 6.7 इंच फुल SD प्लस, AMOLED डिस्प्ले 120Hz रिफ्रेशेट के साथ आने वाली है यहाँ पे आपको 800 NITS की पीक ब्रैटनेस मिलने वाली है साधी साथ यहाँ पे आपको Realme 12 Pro Plus की बहुत जादा याद आने वाली है इस वाली स्मार्टफोन को देखके पीछे से भी आगे से भी आगे की तरफ यहाँ पे आपको कर्व डिस्प्ले मिल जाएगी अगर बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पे ओपो ने टटी कर दी है आपको बहुत पुराना प्रोसेसर मिलने वाला है यहाँ पे आपको कलर ओएस 14 बेस एंड्रोइड 14 आउट ओफ दी बोक्स मिल जाएगा बेस वरिंड में आपको आट जीबी की रैम मिलेगी 128 जीबी की इंटरल मेमरी मिलेगी कोई micro sd card का सपोर्ट नहीं मिलने वाला है और ufs 3.1 इंटरल मेमरी में मिल जाएगी बात करें कैमरे की तो दो मेगा पिक्सल का macro lens मिलेगा यहां पर आपको कोई ultra wide lens नहीं मिलने वाला है और जो इन्होंने primary camera में जो इन्होंने sensor यूज करा है वो भी बहुत पुराना करा है तो एकदम blender इन्होंने कर दिया 64 megapixel का दो डाल दिया लेकिन quality की बात करें तो वह जब phone हाथ में आएगा उसी के time पर बता पाएंगे लेकिन अगर on paper की बात करो तो camera इतना ज्यादा promising नहीं लग रहा है 28000 रूपे के हिसाब से वीडियो की बात कर तो इससे आप 4K 30 fps पर वीडियो शूट कर पाएंगे selfie camera सिर्फ 8 megapixel का मिलता है मतलब यार ओपो क्या कर रहो यार तुम 8 megapixel का camera डाल जे वो भी 28000 रूपे के smartphone में कुछ तो शर्म कर लो यार इसको लूटने वाले हो थोड़ा सा अच्छा camera डाल दो या फि 30 fps पर शूट कर पाएंगे वीडियो क्वालिटी वगेरा की बात मैं अभी जादा नहीं करना चांगा क्योंकि मैंने अभी टेस्ट नहीं करा है जैसे ही smartphone हमारे पास आ जाता है तो उसका in-depth review आपको हमारे चैनल पर मिलने वाला है उसके लिए आप चैनलों का जर भी मिल जाएगा battery output एक दिन का आराम से आपको इस वाले smartphone से मिलने वाला है और अब करते हैं कुछ points की बात जो कि मुझे इस वाले smartphone में बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है सबसे पहला point है कि इसमें आपको कोई भी ultra wide lens नहीं मिलने वाला है सिर्फ दो camera मिलते एक primary वाला मतलब 28,000 रूपे ओपो लेने वाला है और यहां वे आपको ultra wide का support भी नहीं मिलेगा अगली चीज है कि main camera में आपको OIS का support नहीं मिलता है जो की मिलना चाहिए था इस price point के सभी smartphone में आपको OIS का support मिल जाता है और जो main camera में इन्होंने sensor यूज़ करा है वो भी बहुत पुरान इसमें आपको dual speaker का support नहीं मिलने वाले सिर्फ single speaker मिलने वाले नीचे की तरफ सो अगर आप content consume करते तो वहां पे आपको dual speaker वाला मज़ा इस वाले smartphone में नहीं आएगा selfie cameras बहुत ही गटिया दिया हुआ आठ मेगा पिक्सल का selfie का रहा भाई 28000 रूपे के smartphone में 8 मेगा पिक्सल का selfie camera कौन डालता है क्या कर रहे हो पो वालो कितना खाओगे कितना लूटोगे customer को थोड़ी तो शर्म कर लो यार 8 मेगा पिक्सल का camera डालते टाइम क्या तुमें थोड ही तो शर्म कर लेते हैं अगर आप smartphone बना रहेते 28000 रूपे इसका price रख रहेते थो थोड़े सी market की तो respect कर लेते जो इस price point पे दूसरे smartphone आते हैं तो उसके आज पास तो specifications रख लेते हैं उनसे दूर दूर कोई नाता नहीं है specifications के साब से तो मैं बोलूँगा कि इस वाले smartphone का price 18-20,000 रूपे से ज्यादा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था 7-8,000 रूपे ये वाले smartphone expensive है तो अगर आप इस वाले smartphone को खरीदने की सोच रहे हैं तो भाया रुक जाओ Realme के smartphone आपको मिल जाता है 12 Pro Plus Redmi Note 13 Pro Plus भी आपको सेम ही price point पर मिल जाता है तो वो वाले device इससे बहुत जादा better है वहाँ पे आपको better camera मिलने वाला है साधी साथ processor भी इससे लाग गुना अच्छा मिलने वाला है आप अपने पैसे को बचाईए और OPPO F27 Pro Plus को बिलकुल अवोइड करिए बिलकुल भी खरीदने लाइक smartphone नहीं है 28,000 रूपे का तो आपको कैसा लगा यह वाला smartphone कमें सेक्शन में जरूर बताएगा यही था इस वीडियो में कैसे लिगी वीडियो कमें सेक्शन में जरूर बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें जिए क्योंगी इस टाइप का अमेजिंग अटनेट आपको इस चैनल पर मिलता रहेगा मिलते एक लिए वीडियो में तब तक के लिए आई श्यागों के बाई and be safe